नमस्कार 5 अगस्त को 500 सालों के बाद ऐसा आउसर आ रहा है कि जब भगवान स्रीराम की धर्ती अयोध्या में स्रीराम जन्व भूमी का और मंदिर का भूमी पूजन हो रहा है और इस एतिहासिक आउसर को साक्सी बनेगा ये पूरा विश्वा और अमेरिका तक इस आउसर के लिए पूरा उत्सुक है आपने देखा किस तरीके से टाइमस स्क्वाइर पर भी वहां पर पूरी तयारियां चल लिए राम मंदिर भूमी पूजन को लेकर लेकिन यहां पर किस तरीके से कॉंग्रेशों को एक तो जलन हो रही है और अब वो इस पर अंद विस्वास और थ प्रिम कोर्ट में यह स्विकार किया था कि यह काल्पनिक चीज है राम कोई अस्तित्व राम का कोई अस्तित्व नहीं है और जो राम सेतु है उसको भी तोड़ने का उन्होंने कुछेष्ठा जाहिर की थी और आपको बता दें कि इनका सबसे बड़ा जो वकील है कपिल लिए मुस्लिम सेंटिमेंट नजर आ जाता है इसलिए राममंदिर नहीं बनना चाहिए अब इनके लिए जब राममंदिर का टाइम आ गया है तो यह पूछ रहें कि यह असुप घड़ी है और इस पर ढोंगाचार्या जो आचार्या प्रमोद कहते हैं उनको आचार्या तो है सिर्षेना भी एक करोड का दान का एलान किया है लेकिन वह भी भूमी पूजन का विरोध कर दी लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो धोंगाचार्या और दिग बिजर सिंग इस सुब घड़ी को इस एतिहासिक घड़ी को असुब बता रहें एक तरब तो उनके पार्टी के एक नेता हैं जो कमलनाथ वो अपने घर में हनवान चालिसा का पार्ट करेंगे वो यग्या करेंगे अपने घर पर अपने ऑफिस में लेकिन वहीं तरब दूसरी तरब कॉंगरिस का एक धड़ा है कि वो इस तरीके के अप राजनीती कर रहा है और एक सडियंत्र पहला रहा हैं असुब घड़ी बता रहे हैं जैसे ग्रह मंत्री अमित्सा को कोरोना हुआ उसको लेकर कह रहे हैं कि अभी यह असुब घड़ी है इस असुब घड़ी में क्यूं वहां जा रहे हो वहां भी कोरोना कर दोगे तो इस तरीके का काम है क्योंकि भगवान ने धरती बढ़ा से जो सुब कार्य है उसका बिरोत कर रहे हैं इसी तरीके का जब आपने देखा कि ओवेसी को भी इस पर निमंतरन दिया गया है बीजेपी के एक नेता है उन्होंने ओवेसी को निमंतरन दिया है भूमी पोजन के लिए अभी ओवेसी का बयान आया था तमाम इन चीजों के लि थे तो आप लगा सकते हैं कि किस तरीके से एक तरफ कमलनाथ अब राममंदीर का बोट बैंक अपने पास खिचने की कोसिस कर रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि अभी मध्यपरदेश में उप्चुनाव होने वाले काफी सीटों पर और उस उप्चुनाव को देखते हुए क कॉंग्रेस का कमलनाथ गोट यह चाहता है कि हमारा बोट बैंक न भागे इसलिए वो राजीव गांदी को क्रेडिर देना चाहते हैं उस बात का जबकि राजीव गांदी हो या कॉंग्रेस पार्टी वो हमेशा राम विरोधी रही है और उन्होंने राम मंदीर को अटकाने लटकाने और उसको भगवान राम को काल्पनिक बताने का जो पाप किया है उसको जनता कभी माफ नहीं करेगी इसका कारण है कि आज जब दिगविजाई सिंग और आचारे परमोद और तमाम कॉंग्रेस वाले इस तरीके की गलत धारणाएं समाज में फैला रहे थे इस पर सबसे आगे जबाब देने के लिए आए एक बीजेपी के मध्यपरदेश के मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान यानि मामा जी उन्होंने करारा जबाब दिया दिगविजाई सिंग को और उन्होंने लगातार एक के बाद ट्वीट किये और उन्होंने कहा कि कांग्रेस के जिन्होंने स्री राम के अस्तुत को भी नकार दिया आज राम मंदिर के निर्मांड के सुब असुब समय के निर्धारन करने में लगे हैं अरे कांग्रेश यो राम नाम लेने से समय सुब हो जाता है देश की जनता बहुत अच्छे से जानती है कि कांग्रेश वही पार्टी ह जिसने कभी प्रभु स्री राम के अस्तुत पर प्रस्न लगाए सुप्रिम कोट में हलप नामा दे कर कहा कि भगवान रहम कभी पैदा ही नहीं हुए यह एक कोरी कलपना है मनी संकर आयर जी ने भगवान सिर राम के जन्मिस्थान पर सवाल खड़े की कपिल शिबल ने राम ल से सिर्फ राजनेती दिखाई देते राहुल बाबा तो यह तक कह चुके हैं कि लोग मंदिर लड़कियों को छेड़ने जाते हैं इस निकिष्ट सोच और सनातन की आस्थाओं के साथ खिलवार का नतीज़ा है कि आज संपूर कॉंग्रेस अपने पतन की और अग्रसर है और दिया था मंदिर वही बनाएंगे लेकिन तारीक नहीं बताएंगे यह सुब घड़ी आई है तो पेट में दर्द होने लगा है पॉराडी काल में रिसी मूनी यग्य करते थे तो असुर और राक्सस आकर उसमें बिगन डालते थे कांग्रेशियों के नेताई का यही चैरित तो चैरित रिए में लेकिन थे कहा है तो आप लगा सकते हैं जो इस सुब घड़ी को असुब बताने का काम कर रहे हैं कॉंग्रेश पार्टी को जो मिरची लगी है जो तमाम सालों तक राम मंदीर को रोकने की चेश्टा रखी उन्होंने तमाम सडियंत्र किये राम मंदीर को रोकने का जो इतना बड़ा सडियंत्र कॉंग्रेस ने इतने सतर सालों में किया अब राम मंदीर बन रहा है तो इनको इनके पेट में दर्द हो रहा है और इस बंदो जिननों ने राम मंदीर आंदोलन के लिए अपनी जान की बाजी दे दी अपने प्राणों को नियोच्छावर कर दिया वो उनके परिवार वालों को भी निमंतरन मिला हुआ है वहीं आपको बता दें कि बाबरी अधित्यनाथ भी आयोध्या का दौरा कर रहे हैं और पूरे कामूं के सब्सक्राइब कर रहे हैं तो पांच अगस्त का इंतजार है किस तरीके से वह एतिहासिक दिन होगा जिसका 500 सालों से यह पूरी दुनिया इंतजार कर रही है जो ओवेसी पहले ही इस तरीके का बयान दे बिरोधी हैं और ओवेसी ने तमाम ऐसे तर्क दिये कि जो बाबर के वह सपोर्टर हैं तो राम मंदीर बिरोधी जो ओवेसी हैं वही कॉंग्रेस पार्टी है और जब कॉंग्रेसियों का नाटक इस तरीके से सुब असुब घड़ी बताने का काम कर रहे हैं तो आप समझ सक सकते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ने तो हिंदूं को आतंकी कहने का पूरा जो इतना बड़ा महापाप किया है उसको तो ना हिंदू माप करेंगे नहीं भारत कोई माप करेगा कि उन्होंने किस तरीके से चबीसी ग्यारा के बाद आपने देखा दिगविजाई सिंग ने जो एक किताब कर लॉंचिंग किया था कि आरेसे की साजी चबीसी ग्यारा लेकिन आपने देखा कि उसमें तमाम ऐसे लोगों को भी पकड़ा गया साधवी प्रग्या को और पुरोहित थे उनको भी उसमें अरेस्ट किया गया और उसकी एक ठोरी दी गई थी चाहिए वो समझोता एक्सप्रेस का एक सडियंतर जो पाकिस्तान ने जिस पर अटेक किया उसको भी हिंदू की साजिस बताकर कॉंग्रेस ने हिंदू को बदनाम करने का पर्यास किया है चाहिए राहुल गांदी का हिंद पर्यास कि राजनीती करने से और इस तरीके से सडियंतर फेलाने के कि अब समय आगया पहले यहीं कहते हैं कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीक नहीं बताएंगे जब तारीक और घड़ी सुब घड़ी भी आ गई है तो अब यह कह रहे हैं कि यह असुब घड़ी है एसे पाखंडियों को एसे हिंदू विरोधियों को जनता जबाब देगी और उनको जबाब भी मिल चुका है इसी का परिणाम है कि वह कभी सत्ता में थे आज वह नतो जनता के दिलों में रहे इसका खाम्याजा उनको आगे भी भुगतना पड़ेगा कि इस तरीके का कि पापापाचार्य है कर लेकिन जो इनके बिचार हैं इसी का परिणाम है कि कॉंग्रेस पार्टी आज पतन की और है कॉंग्रेस मुक्त हो रही है सारे बड़े से अच्छे से अच्छे नेता कॉंग्रेस से भाग रहे हैं और दिगविजाई जैसे और पापाचारय अचारे परमोज की तरो कॉंग्रेस में बैठ चुकी है जै हिंद जै भारत जैसे राम